Hello friends, welcome to our YouTube channel online portal. दोस्तों, जैसा कि आज 27 अक्टूबर है, मैं आज ही का कुछ करंट अफेयर क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो चलो दोस्तों, बिना देरी किए हुए देखते हैं today current affair. आज का पहला प्रश्न है, किसे मिस ग्रैंड इंटरनेशनल 2018 का ताज पहनाया गया? A Maria Jose Lora, B Meenakshi Chaudhary, C Nadia Puraboko, D Clara Soso. दोस्तों, यह मिस ग्रैंड इंटरनेशनल 2018 का ताज क्लारा सोसो को पहनाया गया था, ऑप्शन नंबर डी। इसका कुछ नोट्स है, आप देख सकते हैं, और मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप इसे पीडीएफ में भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए सेकंड प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, सैनिक स्कूल में छात्राओं को प्रवेश किस वर्ष से दिया जाएगा? 2019, 2020, 2021, 2022। तो दोस्तों, सैनिक स्कूल में छात्राओं को प्रवेश 2019 से दिया जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। रक्षा मंत्रालय ने 25 अक्टूबर के एक अहम फैसला लिया, जिसमें कहा गया कि 2019 से देश के सभी सैनिक स्कूलों में लड़कियों को प्रवेश मिल सकेगा। बता दें कि लड़कियों को सैनिक स्कूल में प्रवेश देने की मांग लंबे समय से चल रही थी। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लोकायुक्त को पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा था? A Tamil Nadu, B Maharashtra, C Uttar Pradesh, D Assam. तो लोकायुक्त पेश करने वाले पहला राज्य महाराष्ट्र था, ऑप्शन नंबर बी। लोक उन्नीस सौ इकहत्तर में लोकायुक्त और उप लोकायुक्त अधिनियम के माध्यम से लोकायुक्त संस्था शुरू करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र था। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। डैश भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका की नौसेना का संयुक्त एंटी पनडुब्बी नामक अभ्यास 26 अक्टूबर को संपन्न हुआ था। उड़ीसा, गोवा, न्यूयॉर्क और लॉस वेगास। तो यह गोवा में संपन्न हुआ था, ऑप्शन नंबर बी। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका की नौसेना ने 25 अक्टूबर 2018 को एंटी पनडुब्बी नामक अभ्यास में हिस्सा लिया। बता दें, इस अभ्यास का आयोजन अरब सागर में किया गया था। संयुक्त राज्य अमेरिका के नौसेना से P eight A Poseidon, Bharat से I N S हंसा ने इस एंटी पनडुब्बी अभ्यास में भाग लिया था। तो अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पाँच नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है? A Paschim Bengal, B Mizoram, C Assam, D Nagaland. तो नागालैंड है जो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है, ऑप्शन नंबर डी। बांग्लादेश और भारत दुनिया में पांचवें सबसे लंबे अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं। बांग्लादेश पश्चिम बंगाल के साथ करीब 2217 किलोमीटर, आसाम के साथ दो सौ बासठ किलोमीटर, त्रिपुरा के साथ आठ सौ छप्पन किलोमीटर और मिजोरम के साथ 180 किलोमीटर और मेघालय के साथ 443 किलोमीटर की सीमा साझा करते हैं, लेकिन नागालैंड के साथ इसकी सीमा साझा नहीं होती है। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नदी में से कौन सी नदी बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है? A Ganga, B Yamuna, C Brahmaputra, D Kaveri. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुत्रा। ब्रह्मपुत्रा को बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है, ऑप्शन नंबर सी। भारत की ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में यमुना नदी के रूप में जानी जाती है। जमुना नदी दक्षिण को बहती है और गोआलुंडो घाट में पद्मा नदी में मिल जाती है। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सात नंबर प्रश्न है, बांग्लादेश की मेघना नदी सुरमा और कुशियारा नदियों से बनी है और ये दोनों नदियां निम्नलिखित में से से न, डैश नदी से निकलती है, गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र और बराक। तो यह दोनों नदियां बराक नदी से निकलती है, ऑप्शन नंबर डी। मेघना नदी का निर्माण सुरमा नदी और पूर्वी भारत के पहाड़ी क्षेत्रों से निकलने वाली कुशियारा नदी से हुआ है। और अब रही बात बराक नदी की, तो ये नदी मणिपुर राज्य के साथ साथ पूर्वोत्तर भारत की प्रमुख नदियों में से एक है और बांग्लादेश में सुरमा मेघना नदी का हिस्सा है, सॉरी हिस्सा है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अक्टूबर 2018 में नाटो सहयोगियों द्वारा आयोजित सबसे बड़े सैन्य अभ्यास का नाम क्या था? Trident Juncture, Luckiest Attack, Guerra Vostok. तो यह इसका नाम था Trident Juncture, option number A. यहाँ छोटा सा एक नोट्स है, इसके बारे में भी जान लेते हैं। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन का शीत युद्ध के बाद सबसे बड़ा सैनिक युद्धाभ्यास नॉर्वे में शुरू हुआ। इस युद्धाभ्यास में लगभग पैंसठ जहाज़ों, 150 विमान और दस हजार वाहनों ने भाग लिया था। यह युद्धाभ्यास सात नवंबर तक चलता रहा। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नौ नंबर प्रश्न है, 2018 में साहित्य में जेसीबी पुरस्कार किसे, किसने जीती है? तो बेन्यामीन ने यह पुरस्कार जीता था। तो दोस्तों यह कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन थे। आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट डे करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।